नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो पिछले पांच महीने से चल रही जो कहानी है उसको फाइनली european union के द्वारा अब अंजाम दे दिया गया है। european union के द्वारा छह इंडियन फाइनेंशियल सेटलमेंट फर्म्स को अब डिसक्वालीफाई कर दिया गया है, derecognise कर दिया गया है। बल्कि बड़े ही डेयरिंग तरीके से उन्होंने RBI से यह कहा कि हमें इन फाइनेंशियल फर्म्स को ऑडिट करने दो और हम फिर ये वाला जो बैन है इसको हटा देंगे। आप लोग यहां पे देख सकते हैं ये खबर जो है ये कल ही सामने आई है। इसमें बताया गया है कि six Indian central counter parties have been derecognised by the European Union regulator और ये जो डी रिकग्निशन है ये थर्टीएथ अप्रैल 2023 को लागू हुई थी। इकोनॉमिक टाइम्स की खबर भी आप देख पाएंगे, EU market regulator withdraws recognition to six Indian clearing corporations. लेकिन वेरी वेरी इंटरेस्टिंगली RBI और SEBI का जो स्टैंड है वो डे वन से सेम चलता आ रहा है। इसके पहले भी RBI और SEBI ये कह चुके हैं कि देखिए european union का कोई भी मार्केट regulator क्यों ना हो, उसका क्षेत्राधिकार भारत में नहीं है। इन्होंने कहा है कि with reference to their jurisdiction they can take whatever decisions they want, but when their entities are operating in our jurisdiction and they want to have the same powers here, that is strange, unfair and unacceptable. यानी कि हम कभी भी european union के किसी भी मार्केट regulator को India में आकर के ऑडिट करने का जो पावर है वो नहीं दे सकते हैं। इसी के बारे में पूरी कहानी को डिस्कस किया जाएगा, इसका बैकग्राउंड क्या है वो भी समझा जाएगा, इसका पूरा इंपैक्ट क्या होने वाला है उसको भी हम लोग समझने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो बताना चाहूंगा कि pathfinder आप सभी UPSC CSE एस्पिरेंट्स के लिए अपना सबसे कॉम्प्रिहेंसिव एंड सबसे अफोर्डेबल बैच लेकर आया है, जिसमें कि आपको 900 से भी ज्यादा घंटे की लाइव क्लास दी जा रही है, जो कि आपकी Prelims Mains दोनों की ही तैयारी को कंप्लीट करवाएगा। साथ ही में इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जा रही है, जिसमें 40 टेस्ट Prelims के और 10 टेस्ट Mains के आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। अगर आपने इस बैच में एनरोल नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, ये बैच ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है, लॉन्च हो चुका है। इसमें एनरोल करने का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपके लिए अवेलेबल करवाया गया है। साथ ही में जो pathfinder की टीम के द्वारा एक UPSC CSE mock test conduct करवाया जा रहा है, जो कि 13 मई 2023 को होने वाला है, जिसमें कि UPSC CSE GS और UPSC CSE CSAT दोनों ही टेस्ट होने वाले हैं, एकदम यूपीएससी पैटर्न पे, जो एक दोपहर में और एक मॉर्निंग में आपका टेस्ट होने वाला है। इसमें एनरोल कीजिए और टॉप रैंकर्स को अच्छे इनाम जीतने का मौका भी मिल सकता है। ऑल राइट, सो कहानी शुरू हुई थी पिछले साल नवंबर 2022 में। उस टाइम पे european union ने चेतावनी दी थी। उन्होंने कहा था कि देखिए, आपके जो छह इंडियन क्लियरिंग काउंटर पार्टीज हैं, अगर हम उनको ऑडिट नहीं कर पाएंगे तो हम उनको डिस्क्वालीफाई कर देंगे। इन्होंने उस टाइम पे एक डेडलाइन दी थी, वो डेडलाइन थी 30 अप्रैल 2023 की कि हमें आप इनको ऑडिट करने दो और अगर आप हमें अलाउ कर देते हैं तो उस केस में हम डिस्क्वालिफिकेशन नहीं करेंगे। ये बाय the way जो पूरा का पूरा चेतावनी था या जो पूरा का पूरा डेडलाइन था, ये किसने दिया था? तो ये european union का जो मार्केट regulator है, जिसको कि ESMA के नाम से जाना जाता है, that is your European Securities and Market Authority, उसके द्वारा ये चेतावनी दी गई थी। ये वैसे ही काम करता है जैसे भारत में RBI और SEBI काम करते हैं। उन्होंने उस टाइम पे कहा था कि देखिए, हम लोग ऐसा इसलिए कर रहे हैं because कोई भी कॉपरेशन अरेंजमेंट एग्जिस्ट नहीं करता है between the ESMA and Indian regulators, namely RBI, namely SEBI and the International Financial Services Centre Authority. क्योंकि कोई कॉपरेशन अरेंजमेंट नहीं है, इसीलिए हम लोग इनको derecognise कर देंगे। इनफैक्ट आप, इन्होंने ये भी कहा कि हमें आप अलाउ कर दो, हम इनको ऑडिट करेंगे, इनको सुपरवाइज करेंगे, उससे हमें समय मिल जाएगा, हम इनको समझ लेंगे और उसके बाद ये वाला जो बैन है इसको पिक्चर में नहीं लाया जाएगा। लेकिन उसी टाइम की बात है, आप यहां पे तारीख भी देख सकते हैं, 10 नवंबर को RBI ने अनाउंस कर दिया था कि देखिए ये पॉसिबल नहीं है, India will never allow the Europe to audit the domestic financial settlement firms, क्योंकि ये सोवरेनिटी का इशू आ जाता है, क्योंकि ये jurisdiction का इशू आ जाता है। इंडिया ने साफ-साफ मना कर दिया। इन्होंने कहा we are not in favour of this move. इन्होंने बल्कि ये भी कहा कि देखिए जो हमारी एंटिटीज हैं उनका रिस्क मैनेजमेंट बहुत रोबस्ट है and we do not need any foreign regulator to inspect our entities. और बल्कि इंडिया ने यह भी कहा कि देखिए आप डेडलाइन को एक्सटेंड कर दीजिए और तब जाकर के हम लोग शायद आपकी नॉर्म्स को मान लेंगे, लेकिन ये कभी नहीं हो सकता कि आपकी कंपनीज या फिर आपका regulator आकर के इंडिया में ऑडिट करेगा। इनफैक्ट इंडिया के जो दो मेन regulators हैं, RBI और SEBI, इन्होंने साफ-साफ कह दिया था कि आपकी jurisdiction यहां पे काम नहीं करती है, आपको अपने क्षेत्राधिकार में जैसा भी करना है आप कर सकते हैं। लेकिन जब बात आती है उन एंटिटीज की जो इंडिया में ऑपरेट कर रही हैं, तो वहां पर कोई भी बाहर की कंपनी आकर के उनका जो ऑडिट है या फिर सुपरविजन है वो नहीं कर सकता है। RBI ने बल्कि अपने कारण को जस्टिफाई भी किया कि देखिए हम लोग डुअल रेगुलेटरी एनवायरनमेंट के साथ कभी भी ओके नहीं है। RBI मानता है कि ये एक ऐसा रूल है जो कि कंप्लीटली अनएक्सेप्टेबल है कि फॉरेन regulator आकर के सुपरवाइजरी पावर को एक्सरसाइज करेगा on the Indian CCPs जो कि उनके jurisdiction के परे हैं। बहुत ही स्वीटली, बहुत ही अच्छे तरीके से RBI के द्वारा उनको मना किया गया था। लेकिन despite all these things European Union ने जो है वो फाइनली उन छह इंडियन क्लियरिंग कॉर्पोरेशंस को derecognise, डिस्क्वालीफाई अभी कर दिया है। वो कौन सी कौन सी छह काउंटर पार्टीज हैं, तो देखिए उनके नाम आपके सामने लिखे हुए हैं। नंबर वन पे सीसीआईएल है, नंबर दो पे आता है आईसीसीएल, नंबर तीन पे आता है एनएससीसीएल, नंबर फोर पे आता है एमसीएक्ससीसीएल, नंबर फाइव पे आपके सामने है Indian international clearing corporation limited, जिसको कि आईआईसीसी कहा जाता है। एंड फाइनली जो एनएससी के आईएफसी की क्लियरिंग कॉर्पोरेशन है दैट इज एनआईसीसीएल, वो भी इसमें इंक्लूड करी गई है। अब इस मूव का इंपैक्ट क्या होने वाला है? बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि इस मूव का जो इंपैक्ट है वो असल में ज्यादा इंपैक्ट european union के बैंक्स को होने वाला है जो कि इंडिया में फंक्शन कर रहे हैं। देखिए जो european union के बैंक्स जो कि इंडिया में फंक्शन करते हैं, फॉर एग्जांपल बीएनपी पारिबास हुआ, फॉर एग्जांपल डॉयशे बैंक हुआ, फॉर एग्जांपल सोसाइटी जनरल हुआ, ये सारे के सारे बैंक्स इंडिया में जब ये फॉरेक्स ट्रेडिंग करते हैं, जब ये इक्विटीज ट्रेडिंग करते हैं, तो इनका जो भी व्यापार है ये इन क्लियरिंग कॉर्पोरेशंस के माध्यम से हमें होते हुए देखने को मिलता है। अगर ये वाली CCPs को european union ने डिस्क्वालीफाई कर दिया है, इसका मतलब ये है कि अब इनका जो व्यापार है वो इन CCPs के माध्यम से नहीं हो पाएगा, इनको डायरेक्टली मार्केट में जाकर व्यापार करना पड़ेगा। ऐसा होने में एक तो समय बहुत जाएगा इनका, और दूसरा इनको अब अगर मार्केट में व्यापार करना है तो उसके चलते जो इनकी कैपिटल रिक्वायरमेंट्स हैं वो भी काफी ज्यादा बढ़ जाएंगी। तो इसका जो सबसे पहला इंपैक्ट है वो तो बेसिकली इन्हीं बैंक्स के ऊपर पड़ने वाला है। आप लोग यहां पे देख भी पाएंगे, derecognition will impact these lenders and they will have to set aside additional capital to trade in the domestic market. लेकिन इस मूव का इंपैक्ट कहीं ना कहीं इंडिया पर भी हो सकता है, क्योंकि जो ये वाले बैंक्स हैं इन्हीं बैंक्स के माध्यम से जो यूरोप से आने वाला फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट था वो इन्हीं बैंक्स के माध्यम से इंडिया में आ रहा था। नाउ बिकॉज ये वाले बैंक्स डायरेक्टली अब उतना व्यापार नहीं कर पाएंगे क्योंकि कैपिटल रिक्वायरमेंट्स बढ़ गई हैं, तो कहीं ना कहीं जो इंडिया में आने वाला एफपीआई है उसके ऊपर भी हमें नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। लेकिन भले कुछ भी हो, RBI का स्टांस जो कि पहले भी RBI कह चुकी है, इनफैक्ट दिसंबर महीने की बात है, हमारे जो RBI के गवर्नर हैं मिस्टर दास, उन्होंने तब भी कहा था कि देखिए it is necessary for regulators on the other side to appreciate and trust the credibility and the strength of the Indian regulations. इन्होंने बल्कि यह भी कहा कि आज से जो 30 साल पहले या फिर आज से जो 10 साल पहले India का पूरा रेगुलेटरी सिस्टम था उसकी तुलना में आज का सिस्टम बहुत ज्यादा रोबस्ट हो चुका है। इनफैक्ट जो हमारे RBI के डेप्यूटी गवर्नर हैं मिस्टर रविशंकर, इन्होंने तब भी कहा था कि देखिए जो ESMA के नियम है, जो ESMA फिलहाल कर रहा है, ये एक बहुत ही ज्यादा अनफॉर्चुनेट इंटरफेरेंस है। मेरे अकॉर्डिंग RBI ने बिल्कुल सही किया है अपने स्टैंड को मेंटेन करते हुए। इनफैक्ट जो डेडलाइन थी RBI ने उसको बड़ी आराम से पास होने दिया, ये भी RBI की तरफ से एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। और अगर आप देखें इसको लेकर जो ओपिनियन आर्टिकल्स हैं एक्सपर्ट्स के, वो भी आना शुरू हो चुके हैं। उन्होंने भी यही कहा है कि RBI को अपना जो स्टैंड है वो चेंज नहीं करना चाहिए। याद करवा दूं, जापान ने भी सेम चीज एक तरीके से भारत के ऊपर लागू करने की कोशिश करी थी, लेकिन अल्टीमेटली जापान को झुकना पड़ा था because RBI ने कहा था कि देखिए हमारा जो इंडियन क्लियरिंग हाउसेज हैं उनको ऑडिट हम ही करेंगे और हमारी ऑडिट और हमारी जो ओवरसाइट है वो एडिक्वेट है। सेम चीज यूएसए ने इंडिया के साथ करने की कोशिश करी थी। यूएसए ने कहा था कि जो बैंक्स हैं, जो बेसिकली यूएसए के बैंक्स जो इंडिया में ऑपरेट कर रहे हैं, उनका डेटा यूएसए में ही स्टोर किया जाएगा। RBI ने कहा यह पॉसिबल नहीं है, उनका डेटा भी इंडिया के ही अंदर स्टोर किया जाएगा और उस चीज को लेकर भी यूएसए को यहां पर झुकना पड़ा था। और अगर सबसे बड़ी बात हम देखें तो फिलहाल आप जानते ही हैं कि दुनिया में अगर बैंकिंग क्राइसिस हमें देखने को मिल रहा है तो केवल हमें वेस्टर्न कंट्रीज में, डेवलप्ड कंट्रीज में देखने को मिल रहा है। मैं बैंक्स के नाम नहीं लूंगा, लेकिन it is a very very well known fact कि उनके क्षेत्राधिकार में काम करने वाले जो बैंक्स हैं वो फेल कर रहे हैं, वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। और इंडिया में हमें इस तरह की कोई भी नेगेटिव न्यूज देखने को फिलहाल नहीं मिली है। तो मेरे अकॉर्डिंग RBI का स्टैंड यहां पे बिल्कुल सही है। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं जरूर बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले एक बार फिर से दोस्तों बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारी Pathfinder की पर्सपेक्टिव सीरीज को नहीं देखा है तो जरूर जाकर देखिए। इसमें एनरोल करने का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.